नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अशोक। आज के Lecture में हम बात करेंगे Thermometer के बारे में। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम ये बात करते हैं कि Thermometer का क्या फंक्शन है। तो देखिए, Thermometer दो शब्दों के मिलने से बना है, थर्मो और है मीटर। थर्मो का मतलब होता है हीट और मीटर का मतलब होता है एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट जो किसी भी चीज को मेजर करे। तो Thermometer हुआ क्या? Thermometer एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट हुआ जो कि हीट को मेजर करता है, और हीट को मेजर करने के लिए हमें चाहिए टेम्परेचर डिफरेंस। तो यानी हीट है क्या? एक बेस है टेम्परेचर डिफरेंस का। तो Thermometer एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट हुआ जो कि टेम्परेचर को मेजर करे। तो टेम्परेचर को मेजर करने वाले इंस्ट्रूमेंट को Thermometer कहते हैं। हिंदी में इसको तापमापी भी कहा जाता है। चलिए बात करते हैं इसके वर्किंग प्रिंसिपल पे कि ये किस प्रिंसिपल पे वर्क करता है। तो अगर हम बहुत शॉर्ट बात करें तो ये दोस्तों काम करता है चेंज इन लेंथ पर, यानी कि इसका प्रिंसिपल क्या हुआ? लेंथ। और लेंथ में क्या लाना है हमें? चेंज। वो कैसे लाते हैं हम इसके वर्किंग प्रिंसिपल में समझेंगे। तो अब इसके थोड़े से कंस्ट्रक्शन को देख लेते हैं। ये मेरा एक टिपिकल diagram है Thermometer का। सबसे नीचे यहाँ पे ये बल्ब होता है और इस बल्ब में हमेशा मरकरी भरा रहता है, इसलिए इसको मरकरी बल्ब कहा जाता है। यह मरकरी बल्ब एक अटैच होता है एक कैपिलरी ट्यूब से, जो आप सेंटर में देख सकते हैं। यह कैपिलरी ट्यूब है और इस कैपिलरी ट्यूब के चारों तरफ हमारे एक ग्लास होता है जिसको हम ग्लास ट्यूब भी कहते हैं। इस ग्लास के ऊपर हमने यहाँ पे एक स्केल बनाया हुआ है। यह स्केल जो बना है ये बना है दोस्तों चेंज इन लेंथ के बेस पर। इसके वर्किंग में हम समझेंगे कि चेंज इन लेंथ पे हमने इसको कैसे यूज किया। और इस पूरी की पूरी लेंथ को कहा जाता है स्टेम। उसके बाद ये जो कैपिलरी ट्यूब होती है, आप देखेंगे एंड में जाके एक छोटा सा इसमें बल्ब बना हुआ है। इस बल्ब को एक्सपेंशन बल्ब कहा जाता है। कभी-कभी इसका जब टेम्परेचर हम मेजर करते हैं वो इसकी लिमिट से बाहर चला जाता है, उस समय ये जो मरकरी है अपने आप को एक्सपेंड कर पाए, इसलिए हमने यहाँ पे एक छोटा सा बल्ब बनाया हुआ है। फिर बाद में हमने इसको सील कैप कर दिया। कब किया? जब हमने इस ग्लास के अंदर से पूरी की पूरी वैक्यूम बाहर निकाल ली, यानी एयर को बाहर निकाल लिया। और जब हम यहाँ पे एयर को बाहर निकाल लेंगे तो दोस्तों उस समय यहाँ पे जो प्रेशर क्या हो जाएगा? जीरो प्रेशर इसके अंदर। ओके, चलिए अब वर्किंग को समझ लेते हैं। सबसे पहले हम इस बल्ब के या कहें मरकरी बल्ब के पास में टेम्परेचर को लाते हैं, यानी जिस भी चीज का हमें टेम्परेचर मेजर करना होता है तो इसके कांटेक्ट में लाया जाता है टेम्परेचर। जैसे ही कांटेक्ट में लाया जाता है टेम्परेचर इस बल्ब के, तो इसके अंदर हमारा फिल है मरकरी। हमने इसके अंदर मरकरी का यूज किया हुआ है, ओके, जिसे शॉर्ट फॉर्म में हम एच जी भी कहते हैं।
ये मरकरी क्या करता है? मरकरी की क्वालिटी है, जब भी कभी इसे हीट के कांटेक्ट में लाया जाता है तो यह अपने आप को एक्सपेंड करता है। और ये अपने आप को एक्सपेंड कैसे करेगा? ये अपने आप को ऐसे एक्सपेंड करेगा कि जब भी यहाँ पे एक्सपेंशन होगा ड्यू टू टेम्परेचर, यानी एक्सपेंड आएगा ड्यू टू टेम्परेचर, और जब भी इसके अंदर एक्सपेंशन होगा तब ये क्या करेगा, मरकरी बाहर की तरफ भागेगा और ये डायरेक्टली कनेक्टेड है एक छोटी सी कैपिलरी ट्यूब के द्वारा, तो ये मरकरी इस कैपिलरी ट्यूब के अंदर फ्लो होना स्टार्ट हो जाता है। और जितना भी हमें टेम्परेचर मिलता है इस बल्ब को, उसके बेस पर यहाँ पे जो भी हमारा एक्सपेंशन था उसको हमने मेजर किया था किसमें, पर यूनिट लेंथ के बेस पर, कि एक डिग्री टेम्परेचर वेरिएशन पे इस मरकरी में कितने परसेंटेज लेंथ में चेंज होता है, उसके बेस पे ये स्केल बनाया हुआ है, यानी कि स्केल ये मार्किंग की हुई है कि हमें इतने लेंथ के वेरिएशन पे जो भी डिफरेंस आएगा उसको हम इतने डिग्री टेम्परेचर कहेंगे, चाहे वो डिग्री टेम्परेचर में हो या डिग्री फ़ारेनहाइट में। तो इस तरह से यहाँ पे हम टेम्परेचर को मेज़र करते हैं। जब ये टेम्परेचर को हमने मेज़र कर लिया, उसके बाद ये रैपिडली नीचे ना गिरे, इसके लिए हमने यहाँ पे एक छोटा सा बेंड प्रोवाइड किया हुआ है, कुछ इस तरह से बेंड होता है। तो यानी जब फॉल डाउन होता है तो वो ग्रेजुअली होता है। इसका हमारा बस एक यही यूज़ है। अब हम बात कर लेते हैं इसके अंदर गैस की। देखिए इसके अंदर हम जनरली इनर्ट गैस, ज़्यादातर नाइट्रोजन गैस को फिल करके रखते हैं ताकि बैक प्रेशर इस पे अप्लाई किया जा सके। अब देखिए, अब हम बात कर लेते हैं इसमें यूज़ होने वाले फ्लूइड की। इसमें हम बेसिकली दो फ्लूइड को यूज़ करते हैं। जैसे अभी हमने एक बात करी थी मरकरी, जो सबसे ज़्यादा यूज़ होता है, और दूसरा यूज़ होता है दोस्तों अल्कोहल। जी हाँ, वही अल्कोहल जो आप समझ रहे हैं। अब देखिए इसमें थोड़ी सी इसकी एडवांटेज और डिसएडवांटेजेस फ्लूइड्स की। कैसे? ये मरकरी की सबसे अच्छी एडवांटेज क्या है? ये इसकी एडवांटेज है कि ये हीट का कंडक्टर है, यानी हीट के जैसे कांटेक्ट में आते हैं अपने आप को एक्सपेंड करने लग जाता है। इसका कोएफिशिएंट ऑफ एक्सपेंशन इक्वल रहता है, यानी टेम्परेचर के एकदम बढ़ने से इसके कोएफिशिएंट ऑफ एक्सपेंशन पे कोई फर्क नहीं पड़ता। और तीसरी और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, मरकरी इस कैपिलरी ट्यूब के साथ चिपकता नहीं है, यानी जब कभी ये फॉल डाउन होगा तब यह आपको ऐसा नहीं होगा कि ये इसके ऊपर चिपका रह जाए, ये पूरा का पूरा नीचे अपने बल्ब के अंदर आ जाएगा। इसी क्वालिटी के कारण इस मरकरी का सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है। मगर इसकी छोटी सी एक डिसएडवांटेज ये भी है कि मरकरी का अगर हम फ्रीजिंग पॉइंट की बात करें तो ये होता है माइनस थर्टी नाइन डिग्री सेंटीग्रेड, और अगर हम इसके बॉइलिंग पॉइंट की बात करें तो ये होता है तीन सौ छप्पन डिग्री सेंटीग्रेड, यानी माइनस थर्टी नाइन डिग्री सेंटीग्रेड और प्लस तीन सौ छप्पन डिग्री सेंटीग्रेड से ज़्यादा अगर हम टेम्परेचर को मेज़र करें तो वो पॉसिबल नहीं है। यही इसकी एक डिसएडवांटेज है।
अब बात कर लेते हैं अल्कोहल की। देखिए अल्कोहल की सबसे अच्छी इंपॉर्टेंट चीज वो ये है इसका फ्रीजिंग पॉइंट। इसका फ्रीजिंग पॉइंट जो होता है वो माइनस एक सौ दस डिग्री सेंटीग्रेड के अबाउट होता है और इसका केवल 39 था, माइनस थर्टी नाइन। तो यानी अल्कोहल कहाँ यूज किया जाएगा? ऐसे ठंडे प्रदेशों में यूज किया जाएगा जहां पे temperature less than 40 degree centigrade रहता हो, वहां पे हम अल्कोहल बेस्ड Thermometer का यूज करते हैं। देखिए क्योंकि यहाँ पे हमने एक्सपेंशन को यूज किया है मरकरी के, इसलिए इसको Mercury in Glass Thermometer भी कहा जाता है। और मरकरी क्या है, एक लिक्विड है, इसलिए इसको लिक्विड Thermometer भी कहा जाता है। प्रिंसिपल इसका बहुत सिंपल है, चेंज इन लेंथ, यानी लेंथ के बेस पर ये पूरा का पूरा बेस्ड है। तो ये था दोस्तों ऑल अबाउट Thermometer के बारे में। Thank you for watching.